Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों यहाँ पे अभी हम लोग देखेंगे स्टॉक के बारे में एंड uh, हम लोग पूरी थॉरली एनालिसिस करेंगे ONGC स्टॉक के बारे में। स्टॉक मुझे काफ़ी अच्छी जगह दिख रहा है एंड कुछ वहाँ पे पॉजिटिव सिग्नल्स भी हैं, उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे एंड उसी के माध्यम से मैं आपको प्राइस एक्शन सिखाने का ट्राई करूँगा। एंड दोस्तों आप अगर नए हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो, फ्री ऑफ द कॉस्ट हम लोग यहाँ पे वीडियो लाते रहते हैं and you can check all the videos. And अगर आपकी ट्यूनिंग मेरे साथ बनती है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करना आप। एंड uh, दोस्तों आप भी अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, कोई भी स्टॉक हो या कुछ भी आप ज़रूर मेरे साथ शेयर करिए, कमेंट्स में बताइए मुझे, ठीक है। एंड uh, दोस्तों अभी हम लोग अपना एनालिसिस देखते हैं कि इस स्टॉक को हम क्यों पिक कर रहे हैं एंड uh, यहाँ पे आगे क्या हो सकता है, ठीक है। तो ONGC गैस यहाँ पे आप देख पा रहे होगे स्टॉक है एंड जस्ट यहाँ पे अभी देखोगे कि ये डेली टाइम फ्रेम में दोस्तों यहाँ पे हमें एक बुलिश डाइवर्जेंस दिख रहा है आरएसआई में, ठीक है। आप देखोगे कि प्राइस था इस लेवल पे टू एटी फोर था एंड उसके बाद में नेक्स्ट जो प्राइस यहाँ पे आया है, प्राइस में सेम बॉटम ही था बट यहाँ पे आरएसआई में आप देखोगे आपको एक शिफ्ट देखने को मिलेगा। मीन्स यहाँ पे 28 वैल्यू थी एंड उसके बाद में दोस्तों आप देखोगे 34 वैल्यू थी। तो that means कि एक यहाँ से अगर हमें कुछ भी बुलिश दिखता है प्राइस एक्शन तो आपको एक तेज़ी दिखाई दे सकती है इस स्टॉक में। तो ये हमारा पहला साइन हो गया। दूसरा साइन दोस्तों आप देखोगे कि इस लेवल का एक ब्रेकआउट हुआ था। आ, ये जो लेवल है 290 का, इस लेवल का दोस्तों यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट होने के बाद में ये कहीं ना कहीं एक रिटेस्ट था एंड डीप रिटेस्ट था, प्राइस नीचे आया अगेन एक बार इस वाले लो की मैं थोड़ा सा चार्ट को बड़ा करता हूँ ताकि आपको मैं समझा पाऊँ। देखिए इस कैंडल का जो लो था वो भी इस कैंडल ने ले लिया, ठीक है। काफ़ी डीप रिटेस्ट था ये एंड यहाँ पे देखिए मूविंग एवरेज भी पास में ही है एंड जस्ट यहाँ पे एक काइंड ऑफ डब्लू पैटर्न बना है। अब आप चाहे इसको डब्लू बोलो या फिर मैं जो आपको बताता हूँ ये जो रेंज है इस तरीके से एक रेंज बनती हुई दिख रही है। अब ये देखना है कि ये रेंज कितनी सस्टेनेबल है, ये जो ब्रेकआउट है कितना सस्टेनेबल है। सिंपल सी बात है, वॉल्यूम्स उतने हैं नहीं तो अभी हमें यहाँ पे कुछ खास उम्मीद रखनी नहीं चाहिए। एंड टू ट्वेंटी ई का एक सपोर्ट भी है, तो that means कि हो सकता है प्राइस आपको एक डिप लगाता हुआ दिख सकता है, बट अगर ये इस लेवल के ऊपर निकलता है फिर यहाँ से एक अच्छी बाइंग आ सकती है। तो ये कल के लिए ये लेवल इंपॉर्टेंट है 301 का, 20 EMA का रेसिस्टेंस भी है, दोनों चीज़ें हैं। एंड लोअर टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आपको और भी बेटर क्लियर होगा, आपका विजन क्लियर होगा। देखिए लोअर टाइम फ्रेम में क्या आपको पॉजिटिव दिख रहा है दोस्तों, देखिए लोअर टाइम फ्रेम, देखिए अगर कोई भी ट्रेंड है, ठीक है, क्योंकि मेरा ये वीडियो है मैं कोशिश करूंगा कि आपको कुछ पॉइंट्स भी बताऊं। एंड uh, देखिए जब भी कोई ट्रेंड होता है अगर वो वन डे में उसको बुलिश होना होगा, ठीक है, तो सबसे पहले वो छोटे टाइम फ्रेम में बुलिश होगा, लाइक फाइव मिनट में बुलिश आपको दिखने लगेगा, फिर उसके बाद में धीरे धीरे पंद्रह मिनट में लगेगा, फिर तीस मिनट में, फिर धीरे धीरे फोर आवर में बुलिश दिखाई देगा। तो यहाँ पे देखिए आप फोर आवर में टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे गया स्टॉक एंड बॉटम किया एंड अभी ये फिलहाल के लिए टू टू हंड्रेड ई एम ए के ऊपर आ गया है, ठीक है। एंड ऊपर आने के साथ साथ दो चीज़ें मुझे जो अच्छी लगी वो क्या है कि सबसे पहले तो इसने देखिए यहाँ पे क्लोजिंग दिया, क्लोजिंग देने के बाद में कहीं ना कहीं इस कैंडल के ऊपर ही एक क्लोजिंग दी है, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव रहता है, ठीक है। इसका मतलब यही है कि यहाँ से फॉलोअप आ सकता है एंड प्राइस थोड़ा नीचे जाके ऊपर निकल सकता है। अब यहाँ पे क्या हुआ था, यहाँ पे देखिए प्राइस ने इस कैंडल में नीचे क्लोज किया एंड ये ऊपर क्लोज हो गया, ठीक है। एंड यहाँ पे क्यों नहीं हमने पिक किया, क्योंकि उसके बाद में देखिए नेक्स्ट कैंडल इस कैंडल के हाई को ब्रेक नहीं कर पाया एंड अगेन ये स्टॉक नीचे गया, स्ट्रगल किया एंड अगेन अब यहाँ पे थोड़ा सा है पर थोड़ा वॉल्यूम दोस्तों नहीं दिख रहे हैं एंड आरएसआई भी उस तरीके से अभी सिक्सटी के ऊपर गया नहीं है, तो रुकेंगे यहाँ पे। कुड भी पॉसिबल एक कंसोलिडेशन हो के ये ब्रेकआउट दे दे एंड बहुत ही अच्छा सिनारियो रहेगा। अब ये ट्वेंटी ई एम ए का सपोर्ट यहाँ पे रहेगा जैसे ही स्टॉक बूस्ट करेगा, तो इसलिए आपको बताया गया है, ठीक है। एंड अगर नीचे आता है सिंपल इग्नोर कर देना, ठीक है। तो क्योंकि ये सब स्टॉक में एक अच्छा रैली आया था एंड अभी थोड़ा सा mid cap and P S U शांत है एंड बीच बीच में अच्छे स्टॉक्स में ज़रूर आता रहेगा एंड अभी फ़िलहाल मार्केट लार्ज कैप स्टॉक को प्रेफर कर रहा है। एंड तो ये रहा इसका एनालिसिस फोर आवर में। एक बार वन आवर में भी चल के देखते हैं। अब देखिए वन आवर में कितना इंपॉर्टेंट यहाँ पे आ, ये जो लेवल है जो मैंने दिया कितना इंपॉर्टेंट जगह पे है। अब बात आइए आप नीचे से इतना ऊपर आ चुका है स्टॉक, ठीक है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अगर हम लोग इसको परसेंटेज में नापें तो आप देखोगे कि अभी ये छः परसेंट ऑलमोस्ट बढ़ चुका है। एंड देखिए आरएसआई भी कहीं ना कहीं वन आवर में सेवेंटी फोर है, that is on the higher side. तो हाइयर साइड में है, ऊपर रेसिस्टेंस है एंड फोर आवर में भी थोड़ा सा हमें लग रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप and one hour sorry daily time frame में ट्वेंटी का भी है यहाँ पे रेसिस्टेंस ट्वेंटी का, जो भी मैंने आपको दिखाया था। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से एक हो सकता है ये ऊपर निकले एंड एक आपको रिटेस्ट देखने को मिल जाए। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा प्राइस नीचे आए एंड टू नाइन्टी टू के आसपास आपको मिलता है तब आप ले सकते हो, या फिर यहाँ पे जब ये कंसोलिडेट करेगा सारे मूविंग एवरेज ऊपर आ जाएंगे एंड फिर ये जब ब्लास्ट करेगा तो बहुत अच्छा सिनारियो रहेगा। एंड जब भी ये कंसोलिडेट करेगा आरएसआई आपको नीचे आता हुआ दिखाई देगा एंड फिर आरएसआई ऊपर जाएगा। तो ये सारे पॉइंट्स आपके दिमाग में चलने चाहिए, तभी आप चीज़ों को समझ पाओगे कि आखिर हो क्या रहा है, बेटर डिसीजन ले पाओगे, ठीक है। एंड you know कि जो बड़े लोग हैं हम लोग उनके सिर्फ फुटप्रिंट को फॉलो करते हैं, ठीक है। आप एक्चुअल नहीं पकड़ सकते एकदम बॉटम, ठीक है। तो आप उनके फुटप्रिंट को फाइंड आउट कर रहे हो, तो इसीलिए थोड़ा आपको केयरफुल रहने की ज़रूरत है, आपके पास में पेशेंस होना चाहिए। एंड दोस्तों यही है एनालिसिस आज का। आई होप कि आपने इस वीडियो से कुछ सीखा होगा एंड दोस्तों अगर सीखा है तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। एंड एक बार हम लोग मंथली में भी देखेंगे कि मंथली में क्या दिख रहा है। देखिए सिंपल सी बात है, लेवल का हमें रिटेस्ट दिख रहा है। मंथली में तो अभी ये ट्वेंटी एम ए दूर है एंड वीकली में देखोगे ट्वेंटी एम ए पे वीकली में भी ये स्ट्रगल कर रहा है किस तरीके से। एंड अभी देखिए अभी ये वीक क्लोज नहीं हुआ है एंड अभी अगर ये कैंडल क्लोजिंग दे देता है तो काफ़ी पॉजिटिव है, एक रिवर्सल पैटर्न यहाँ पे बन जाएगा, जस्ट इन द सपोर्ट पे बनेगा। एंड बाकी सारे फैक्टर्स मैंने आपको बता दिए हैं, तो इस स्टॉक पे आपकी नज़र होनी चाहिए। एंड uh, दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care. कैसा लगा एनालिसिस ये बताना मत भूलिएगा।